साथ लेकर सबके विकास की तरफ जो अग्रेसर है वो भारत के सबसे लोकप्रिय प्रधान मंत्री और विश्व के प्रभाव शाली नेता आदर्निय प्रधान मंत्री नरेंद्रेजी मोदी साहव इस पवित्र संगम भूमिक कराड में पूरे आदर के साथ मैं आपको बिंती करती हूँ कि आप हमें संबोजित करें कि इस मुल्क के सरहाथ को कोई च्छोन डि सकता कि मुल्क के सरहाथ है अब के आके हिंद्वस्तान के आनवान शान मोदी जडरस सभा को संबोजित कि WhatsApp की HE शेत्रपती संब्य हुराजी महराज की छत्रपती राजरति साहु महाराज की कृष्टना नदीच्या काठावर बसलेला सातार कराना माजान बश्कार सातारा हर देश भक्त के लिए हर भारत भक्त के लिए किसी तीर्ट स्थल से कम नहीं है यहां आपने छत्रपती उद्यन राजे भोसलेशी को उमीद्वार बनाया है मेरे यह साथ ही कहते थे कि मोधी जी सतारा आने की जरूत नहीं आप बहुत दोरदूप करते हैं नहीं आएगा उस चलेगा मैंने सामने से कहा सातारा मैं बगवा पहले भी लहराता था और लहराता ही रहेगा मैंने का नई भाई मुझे तो आप सभी परिवार जनों के दर्शन की इच्छा है और मैं आज यहाँ आपके दर्शन करने आया हूँ आपके आसिरवार लेने के लिए आया हूँ और आपने जो भरोसा अपने इस सेवक पर जटाया है उसकी जवाबदारी मेरी है और इसलिए मैं आज यहाँ आया हूँ और यह जो मैं जोज उस्था देख रहा हूँ इतनी बड़ी तादार मैं मांगता है बहने आई है यहाँ से संदेज साफ साफ है आरिज जोश उस्था उमांग यह साफ मतलब है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार साफ्यों यह मेरा सोभाग्य है कुछ बाते याद आ जाती है जब यहाँ आता हूँ तो 2013 में जब भारती जनता पार्टी ने मुझे प्रधान मंत्री पत्के उमिद्वार के लिए गोशित किया तब तो चुनाव गोशित नहीं हुए थे लेकिन जब मुझे गोशित गया तो मैं राइगड के कीले पर चला गया और कोई भी काम शुरू करने से पहले मैं च्छत्रपति सिवाजी महराज की समाधी के सामने ध्यानस्त होकर उस पवित्र भूमी पर बैठा था और उस समय शत्रपति सिवाजी महराज की उस समाधी सल से मुझे जो प्रेना मिली जो उर्जा मिली उस पवित्र माती ने मुझे जो आशिरवाद दिये उसी की बदौलत बैपिछले दस साल उन्ही आदर स्वाज़ विचारों को जीने का प्रयास करता हूं आपके लिए कुछ ने कुछ करने का प्रयास करता हूं साथियों सातारा ने छत्रपति सिवाजी महराज के सूशासन को देखा है सातारा की ये भूमी शावरिय की भूमी है आज मिलिटरी अप्षिंगे गां हो या सातारा का कोई भी सहिनिक परिवार हो आत्म निर्बर होती भारत की सेनाओं को देखकर वो सबसे ज़्यादा खुश है आज हमारी सेना के पास एक से बढ़कर एक मेड़ी इंडिया हत्यार है अब आप ही बताईए भाईयों बहनों ऐसे काम करके मोदी ने जिनकी दुकाने बंद कर दी वो खुश होंगे क्या वो खुश होंगे क्या हत्यारों के जिन दलालों को कॉंग्रेस की सरकार बहुत अच्छी लगती थी वो कभी भी मोदी की वहवाई करेंगे क्या साथ्यों मोदी ने सैनिक परिवारों को एक और गारंटी वन रैंक वन पैंशिन की दी थी और मोदी ने ये गारंटी भी पूरी करके दिखाई कोई कैसे भुल सकता है कि कॉंग्रेस ने 40 साल तक सैनिक परिवारों को वन रैंक वन पैंशन ओर ओर ओपी उससे बंचीत रखा सरफ पांसो करोड रुपिय का जहां एने जुन-जुना दिखा कर कॉंग्रेस कहती थी ओर ओपी लाएंगे यहने आँख में दूल जौकने में इनकी ऐसी मास्टरी है जूट बोलने में इनकी ऐसी मास्टरी है कि आज बीजेपी सरकार ओर ओर ओपी के एक लाख करोड रुपिये अब सोचिए वह पांसो का खेल खेल थे पांसो करोड का आज एक लाख करोड रुपिये से ज़्यादा अपने पूर्व सैनिकों को दे चुकी है भाई और बेहनों देश 1947 में आजाद हुआ कॉंग्रेस ने गुलामी की मानसिक्ता को फलने फुलने दिया पूरी दुनिया छत्रपती सिवाजी महराज की नव सेना का लोहा मानती थी आज भी विश्व में जब भी नव सेना की दुनिया में चर्चा होती है जो छत्रपती सिवाजी महराज का नाम लिया जाता है लेकिन इतने सालों तक आजाद भारत की नव सेना के जंडे में अंग्रेजों का निशान था एंडिये सरकार ने मोदी ने आकरके उस अंग्रेजी के निशान को हटाया हटा करके रुका नहीं मोदी ने तय किया कि जंडे का ताकत तब बढ़ेगी कि हमारी नव सेना के जंडे में अब छत्रपती सिवाजी महराज के पती को स्थान दिया जाएगा और दिया डंके की चोड पर दिया हमारी सरकार ने मराटा सेना उद्वारा बनाए गए एतियासिक कीलों को भी युनेसको की वर्ल्ड हैरिटेज साइट में शामिल करने के लिए नामांकन किया है महराज का लोगड हो सिंदू दूर्ग हो या फिर मराटा सेना उद्वारा बनाया गया तमिल नाडू का तमिल नाडू का जिंजी फोट हो इन सभी को वर्ल हैरिटेज साइट की लीस में लाने का हम प्रयास कर रहे हैं मराठा बिरास्त की शाम दुनिया में बढ़ेगी तो हम सब को गर्व होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए गर्व होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए दुनिया में डंका बज़े तो गर्व होना के जिन नहीं होना चाहिए लेकिन कॉंग्रेज को तकलीब होती है कि मोदी ये सब काम क्यों कर रहा है साथियों सातारा ने बाबा साब आम बेड़ कर महत्मा फुले और सावीत्रिवाई फुले के सामाजिक न्याय को गड़ने में बड़ा योगदान दिया है एंडिये सरकार ने दस वर्सों में इसी प्रेणा को सुषासन का आधार बनाया है आप देखिए कॉंग्रेस दे सब्तर साल में से साट साल देश पर शासन किया लेकिन बाबा साब आम बेड़ का संविदान जम्मू कश्मीर पर लागू नहीं होता था तिन सो सत्तर की दिवार बनाई हुई थी आपके आशिरवाद से आपके सेवक मोदी ने आर्टिकल 370 को द्वस्त कर दिया कब्रिस्तान में गाड दिया मोदी ने आर्टिकल 370 हटाया आप मुझे बताइए आपको गर्व होता है कि नहीं होता है तिन सो सत्तर हटा करके देश की सान बड़ी कि नहीं बड़ी देश की एकता को ताकत मिली कि नहीं मिली यह गारंटी मोदी ने आपको दी थी और मोदी ने वो गारंटी पूरी कर दी अब जम्मू कश्मीर में मैं जरा जो लोग आरक्षन के नाम पर जूट बोल बोल करके हमारे देश के लोगों को गुमरा करने में लगे है मैं जरा चूबने वाला एक सवाल उनको पूछना चाहता हूँ इतने आरक्षन के गीत गारे हो क्या जम्मू कश्मीर में रहने वाले आदिवासी जम्मू कश्मीर में रहने वाले दलीत क्या वो आरक्षन के हकदार थेक नहीं से जब देश के दलीतों को आरक्षन मिल सकता है देश के आदिवासीों को आरक्षन मिल सकता है तो जम्मू कश्मीर में मेरे दलीत भाई बेहनों को मेरे आदिवासी भाई बेहनों को आरक्षन से बंची क्यों रखा गया संविधान वहाँ पर लागू क्यों ने किया क्योंकि बोर्ट बेंक की राजनिती आप पर हावी रही है भाई यो बेहनों 370 हटा कर बाबा साब आम बेड़ करके समिधान को जम्मू कश्मीर में भी लागू कर दिया वहाँ मेरे दलीत भाई बेहनों को आरक्षन का अधिकार मिला आदिवासी भाई बेहनों का आरक्षन का अधिकार मिला वो भी सी भाई बेनों को आदर खिरकादिकार मिला वो हक मिल रहा है जिंदुस्तान के हर महिलाओं को मिल रहा है वो आज जम्मु कश्मिर में आज जादी के इतने सालों के बाद मिल रहा है भाई और बेनों हमारी सरकार में ही मेरे देश वासियों को मुप्त राशन, मुप्त इलाज, पक्का घर, बिजिली, पानी, अंगिनित्थ विदाएं आखरी व्यक्ति तक पहुँचाने के लिए मोदी ने अपना पल पल खपाया है और इलाप पाने वालों में जादार कतर कौन लोग है कौन लोग यो इन चीजों से वंचीतते इन सारे लाप को पाने वाले सबसे जादा मेरे दलीद भाई बेहन है, मेरे आदिवासी भाई बेहन है, मेरे iobie CP ने परिवार है अब BJP NDA की सरकार से इन्हें प्रात्पिक्ता दे कर काम कर रही है सांतियों हमारी सरकार नहीं आरक्षन जो पुलिटिकल आरक्षन की बबत्ता हैं पहले जब अतलजी की सरकार थी तब उसका कारकाल बढ़ा दिया था और जब मोधी को अपने अउसर दिया मोधी ने फूर उस कमिटमेंट है हमने ओभी सी कमिशन को समयधानिक दर्जा दिया लेकिन कॉंग्रेस के इरादे क्या है यह हमने करनाटका में देखा है क्या कराई चत्रपत्दी शिवाई जी महलायज की दरती जमेंट आपको जगाने आया हूं भाई यह क्या खेल कर रहे जरा चोग जाएंगे आप सुनकरके बारत का समिदान धर्म के आधार पर आरक्षन की मनाई करता है बाबा साब अम्मेड कर धर्म के आधार पर आरक्षन की मनाई करते है लेकिम उन्होंने क्या क्या करनाटका में OBC को जो आरक्षन मिला हुआ है 27 परसंट उन्होंने रातो रात सभी मुसल्मानों को OBC गोशिप कर दिया एक फत्वा निकाल दिया कागेज पर छप्पा मार दिया और रातो रात OBC के हग के जो 27% आरक्षन था उसमसे डाका डाला और अधिक्तम उन्हीं को दे दिया अब कॉंग्रेस सम्विधान बदलकार यही फॉर्मूला पूरे देश में लागू करना चाहती है लेकिन कॉंग्रेस और इंडिया गाड़ी वाले कान खोल करके सुन लीजिए जब तक मोदी जिन्दा है जब तक जनता जनार्ण का मुझ परातिरवाद है दर्म के नाम पर आरक्षन लाने की आपकी कोशिद मेरे जिन्दा रहते आप नहीं कर पाओगे लिखके रखना साथ्यों यह 21 सदी टेकनोलोजी डिवन सदी है और मैं स्वयम भी टेकनोलोजी का बहुत बड़ा समर्थक रहा हूँ मैंने सोचल मिडिया का उपयोग हमेशा जनता जनार्दन से जूड़ने के लिए किया है आपकी इच्छाओं आकांग्षाओं को जानने के लिए किया है आप तक सरकार का कोई कारकम पहुंच रहा है या नहीं उसमें सुदार की गुंजाईच क्या है ऐसी फिडबेक के लिए मैंने सोचल मिडिया का उपयोग किया है लेकिन ताजा अगटनाएं परेशान करने वाली है लोग तंत्र पेमी हर व्यक्ति को सर्मशार करने वाली है जो लोग बाजपा से एंडिये से मुद्दों के आधार पर सच्चाई के आधार पर अपने कार के आधार पर आमने सामने राजनितिक लड़ाई नहीं लड़ पा रहे हैं अब सोचल मिडिया पर ठेक विडियो फ्या रहे हैं हमारी पार्टी के अलग-अलग नेताओं के आवाज में आर्टिफिशल इंटेलिजिशन्स का उप्योग करके कभी मेरी आवाज कभी हमारे अमिद भाई की आवाज, कभी हमारे नड़ाजी की आवाज, कभी हमारे मुख्यमंत्रियों की आवाज और जो कभी हमने सोचा भी नहों, ऐसे बात के हमारे मुँम में रख करके, आग लगाने की कोशिज कर रहे हैं ऐसी खबरों से, ऐसे वीडियों से, समाज के अंदर तनाव प्यादा करने का शडियंत्र चल रहा है देश में अगर शांती पुन चुनाव चलते रहें, तो इनके इरादे कभी भी सफल नहीं हो सकते और इसलिए, आने वाले एक महने के अंदर अंदर, देश में कोई बड़ी हरकते करने का इनका इरादा है और मैं मैं एक बड़ी गंबीर तासिन पारोप लगा रहा हूं समाजी तनाव प्यादा करके, अन्होनी गटनाए गटे, इसके खेल खेले जा रहे हैं और इसलिए मैं शत्रपति सिवाजी महराज के सातारा की पवित्र धर्ती से देश वाज़ियों को कहना चाहता हूं मिडिया के मेरे साथ योगों कहना चाहता हूं कि लोक्तंत्र की भलाई के लिए, देश पर सुक्षांती के लिए, देश की एक तवा के लिए कृपा करके, जो भी फेक वीडियों निकलते हैं, उनको हम एक्सपोज करें, ऐसे कोई भी वीडियों कोई भी तस्वीर, आपके आए, तो किसी सोचल मीडिया पर दिखें, तो मेरा रिक्विस्ट है, पुलिस को जानकरी दे, उसको फॉर्वर करने से पहले सोचिए, कहीं वो आपका भी नुक्सान कर देगी, क्योंकि कानुन बहुत कड़क है, और मैं ही चाहता हूं, कि निर्दोस नागरिक इसके शिकार हो जाए, और इसलिए ये फेक विडियो, इन सबसे हमारे समाथ को बचाना हमारा दाइक्व है, और ऐसे लोकों के विरुद, मैं इलेक्शन कमिशन से भी विशेश रुप से रिक्वेस्ट करता हूं, कि आप उनके वर के कठोर कारिवाई करने के लिए, कदम बढ़ाएं है, सरकार पुरी तरह सच्चाई के साथ रहेगी, कि मैं देश स्वास्यों को भी स्वाद दिलाता हूँ, साथियों, हमार यहां कॉंग्रेस ने स्वास्त सेवाओं का ये हाल बना रखा था, कि जिसको बिमारी हो जाती थी, वो बदहाली तक पहुँच जाता था, बिमारी को बदकिश्पती मानने के अलवा, कोई विकल्प बचाई नहीं था, गर में किसी को गंबीर बिमारी हो जाती थी, तो इलाज में खेत कलियान तक बिग जाते थे, महिलाओं के गहने बिग जाते थे, कई कई सो किलो मेटर दूर जाना पड़ता था, तब जाकर के को अंग्रेस के शासन ने, लेकिन मोदी ने स्वास्त सेवाओं से जुड़ी परिशानियों को भाग्य के नाम पर नहीं छोड़ा, मोदी ने हर देश राजी को बहतर स्वास्त सेवाए देने का संकल्प लिया, हमने देश में बिश्चे ज्यादा नए एंस बनाए, बहतर स्व 2014 में देश में करीब पचास हजार MBBS की सीटे थी, पचास हजार डॉक्टर निकलते थे, आज हर साल एक लाग से जादा MBBS डॉक्टर्स परद करके निकल रहे हैं, ये डॉक्टर छोटे सहरो ग्रामी लिलाकव में भी इलाज का बड़ा माध्यम बन रहे हैं, आज मान आरों के मंदिरों के घरिये, आज गाउम गाउमे स्वास्त सिवाओं का विस्तार हो रहा हैं, यहां सातारा में लगबग 400 से ज़्यादा आज मान आरों के मंदिर बने हैं, अस्पतालों के बहतर नेटवर्क के हलावा, गरीब और इलाज का बोज ना आएं, उन पर मुसिबते न जेली पड़े, यह मोदी ने इसकी गारंटी दी, यहां सातारा में 15 से ज़्यादा जन अवसदी केंद्रों पर 80% डिसकाउंट से दवाईया मिल रही हैं, जो दवाई 100 रुपय की कीमत हैं, वो सर्व 20 रुपय में मिलती हैं, आज करोडों लोगों के पास 5 लाख रुपय मुप्त इलाज का अवश्मान कार्ण है, और मैंने एक और गयरंटी दी है, आप गरगर तक पहुँचाना, किसी भी परिवार में, किसी भी जाती वर्ग, विशेज, कोई भी परिवार, आपके घर में, सत्तर साल की उपर के कोई जो भी व्यक्ति होंगे, अब उनकी बिमारी का खर्चा जो आपको करना पड़ता है, अब वो खर्चा आपको नहीं करना पड़ेगा, यह आपका बेटा मोदी करेगा, ज्याने कोई गरीब हो, मद्यम वर्चे हो, या उच्च वर्चे हो, अगर सत्तर वर्चे उपर का है, तो आईश्मान योजरा के दाइरे में आएगा, और उसको लाब मिलेगा, बाहि और बैणों, सत्ता को अपने खांदानी जागीर समझने वाले आपकी इस तकलिफ को कभी नहीं समझ सकते, यह चिन्ता वही कर सकता है, जो आपके बीच रहा हो, जिसने आपकी तकलिफों को देखा, जिसने आपकी तकलिफों को जीया, सास्यों, कॉंग्रेस सरकार का रवया गरीबों को लेकर क्या होता था, इसका अंदाजा आप उनकी नीतियों से लगा सकते हैं, आज हमारी सरकार असी करोड जरुरत मंदों को हर महिने मुपतानाज देती हैं, और जब से कोरोना आया तब से चालू किया और आने वाले पांच साल की भी गारणटी दी है, एक भी नाय पैसा लिये बिना मुपतानाज देते हैं, लेकिन जब कॉंग्रेस की सरकार थी, तब लाखो टन अनाज सरकार के गोदामों में सडता था, पानी में भी गता था, और कॉंग्रेस सरकार उसे गरीबों को देने को तयार नहीं थी, मना कर दिया था, इतना ही नहीं, सुप्रिम कॉट्टे कहा था, सुप्रिम कॉट्टे हस्तक्षेप किया था, और सुप्रिम कॉट्टे कहा था, कि कॉंग्रेस सरकार अनाज गरीबों में बाटे, लेकिन तब कॉंग्रेस सरकार के पदान मंत्री, डॉक्टर मनमोन चीजी ने क्या कहा, आपको सुन करके चौग जाएंगे, उन्होंने कहा था, कि सुप्रिम कॉट्ट इस मामले में दखल न दे, यानि अनाज सडता है तो सडे, गरीब भुग से मरता है तो मरे, लेकिन कॉंग्रेस सरकार गरीबों को अनाज देने को तयार नहीं थी, ये कॉंग्रेस की असम्वेदन सिल्टा थी, और इसलिए ही आज जब मैं 80 करोड जरुरत बंदों को मुप्त राशन दे रहा हूं, तो कॉंग्रेस को सबसे जादा दिक्कत होती है, भाई और बहनों, तुष्टी करन के आगे, गुटने टेट चुकी कॉंग्रेस ने, एक और बड़ी गोशना, खतरनाग गोशना की है, यह कॉंग्रेस कह रही है, आपके खेत, आपके घर, आपके परिवार में माता और बेहनों के गहरें, उनके मंगल सुत्रा, कॉंग्रेस कहती है, अब एक्सरे करेंगे, एक्सरे, आपके लॉकर में क्या पड़ा है, एक्सरे करके देखेंगे, आपके घर में क्या पड़ा है, एक्सरे करके देखेंगे, याने गर-गर छापा मारी करेंगे और आपकी संपती जब तक करेंगे एक लिमिट से उपर आपको जो भी है उसको लूटने का कॉंग्रेस सरकार इराधा रखती है और उनकी जो खासम-खास वोट बैंक है न उनको मजबूत करने लिए उनको बाड देंगे मैं जड़ा साता रखके भाई बैंनों को पूछना चाहता हूं क्या आप ऐसा होने देंगे कि आप ऐसा होने देंगे क्या आप को इस प्रकार की नीतिया मन्जूर है ऐसा सोचने वाले लोग देश की राज में होने चाहिए मोधी का प्रयास है कि देश में हर बहन के नाम पर कोई न कोई प्रॉपर्टी हो इसलिए गर बहनों के नाम पर दिये जा रहे हैं जन जन खातों से करोडों बहनों को पहली बार बैंक खाते खुले अब बीजे भी सरकार उसमें सीधा पैसा डालती है मोधी अपनी बहनों को ड्रोन पाइलोट बनाने में जुटा है मोधी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदेई बनाने की गारंटी दी है लेकिन कॉंग्रेस के साजादी की चली तो कॉंग्रेस माता और बहनों की ख़वाई उनके गहनों को भी नहीं छोड़ेगी साथ्यों मोधी का संकल्पा हर बहन के घर तक और हर किसान के खेट तक पानी पहुचाने का है लक्ष्वन राव्य नामदार लिप्ट इरिगेशन स्कीम हो तराली प्रोजेक्ट हो टेम्बू लिप्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट हो वांग इरिगेशन प्रोजेक्ट हो ऐसी हर सीचाई परियोजना महयूति सरकार की प्रास्पिक्टा को दिखाते हैं आने वाले पांच साल में ऐसे अनेक सीचाई प्रोजेक्ट हम पर पुरा करेंगे, साथ्यों हम खेती में सहकारिता का व्यापक विस्तार कर रहे हैं, इसलिए पहली बार अलग सहकारिता मंत्राले बनाया गया है, हमारी सरकार ने गन्ने के एफारपी में रिकॉर्ड वृद्धी की, पहली बार शक्कर के एमस्पी तैक की है, हमारी सरकार इसे नौल पर इतना जोर दे रही है, इसका सिधाला गन्ना किसानों को हो रहा है, पी-एम किसान सम्मान निदे के करीब पंदरा सो करोड रुपिये, यहां सातारा जिले के मेरे किसान बाहियों के खाते में जमा हुए है, साथ कि बीजेपी अपनी विरासत को भी सान से आगे बढ़ाने में जूटी है, इसलिए जो हमारे किले हैं, उनको भी सजा या सम्मारा जा रहा है, यहां कनेक्टिविटी पर बहुत काम हो रहा है, हम यहां जो हमारे आस्ता के सान है, जो दरोरे हैं, वह आना जाना आसाम बना रहे हैं, मेरा आप से आगर हैं, साथ मई को हत बुहर बूद पर कमल खिलाना चाहिए, बारी मतदान होना चाहिए, और आपको मैं गारंटी देता हूँ, आपका सपना, यह मेरा संकल्प है, और आपका सपना पुरा करने के लिए, मेरा बीजन भी है, और जीवन भी उसी के लिए है, 24 by 7, 24 by 7, for 2047, इस मंत्र को ले करके मैं काम कर रहा हूँ, आप गर-गर जाएए, मतदान के लिएगों को प्रेरित के लिए, जादा से जादा पोलिंग बूत पर, जादा से जादा बोटिंग, पुराने सारे रेकॉर्ड तोड़ने के लिए, गर्मी कितनी ही क्यों न हो, बेश के लिए, हम समय निकाले, मतदान अवश्य करे, क्या आप मतदान बढ़ाएंगे, गर-गर जाएंगे, पोलिंग बूत जीतेंगे, अच्छा मेरा एक काम और करेंगे, मेरा एक पर्सनल काम करेंगे आप, जड़ा हाथ उपर करके बताएं तो मैं मानू, करेंगे, करेंगे, अच्छा गर-गर जाईएगा और कहिएगा कि मोधी जी सातारा आये थे और परिवार के सबको नमस्कार कहा है मेरा नमस्कार पहुचा देंगे हर पिरव्यार मेरा नमस्कार पहुचा देंगे वह ले भारत माता की